अलो फ्रेंड्स असलाम लेकूम इस वीडियो में आपको यह वाली फ्रॉग काट करना और स्टेच करना में कमल बताऊंगे इसलिए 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 पूरी देखे गाए और लाजमी देखे लेंद्ध रखने के बाद आपने जो इसकी विड्ट है उसमें चार-चार इंचिस पर गैप निशान लगा लेने हैं अगर बड़ी फ्रॉग है तो इंचिस बढ़ा देने हैं लेंद्ध के इससाब से इंचिस भी बढ़ जाएंगे इसके बाद इससे कट कर लेने हैं इस तरह से एट पीसिस गट हो जाएंगे अगर आप ज्यादा फ्रॉग की चुडाई रखना चाहते हैं तो आप इसके ज्यादा पीस भी बना सकते हैं उसके बाद दूसरा कपड़ा लेना और इसकी लेंद्ध भी 9 इंची रखनी है और एक एक इंच पर काट लेना है अगर इस तरह से सारी जो पठी हैं उनको दूसरे जो हमने कलियां काटी हैं उनके साथ स्टीच करते जाने हैं एक एक करके यह देखें स्टीच होगी है आप आपस में अब हमने क्या करना है इसके उपर वाला पॉर्शन बना लेना है जिसे हमारी जबान में पेट्टी भी करना है प्रगेटी, शायद झाल झाल आप जो एक शोल्डर हमने काठा था उसको आपस में जोड लेने इस तरह से अब उसके एक साइड जो रहा की थी उस पर स्लाई लगा लेने हैं यह शोल्डर्स लाई हो गया अब यह जो साइड बाची यह न यह वाली इसको स्टीच कर लेने अब एक इस तरह के पट्टी लेनी है बड़ी फ्राग स्टीच करनी हो तो यह जो पट्टी है यह भी बड़ी होनी चाहिए इसकी जो चुडाई है न वो ज्यादा होनी चाहिए लगाने के बाद यह कुछ इस तरह से हो जाएगी अब हमने बटरफ्लाइस बनानी है तो तीतलिया मतलब इससे बनाने के लिए चोटे-चोटे पीस काट लेने हैं टू बाई थ्री या टू बाई फोर्क है अगर बड़ी फ्राग हो तो यह भी बड़ी होनी चाहिए इस तरह से एक थैली से बना लेनी है और एक साइड से कट कर देने है याद रहे सिर्फ एक साइड से थोड़ा सा कट लगाने है और इसके बाद इसको सीधा कर लेने इस तरह से नुक्रे अच्छी तरह सीधी कर लेनी है कोने जोते हैं इसके और सुईधा का लेकर इसमें चूंटे डाल लेनी है इस तरह से यह बटरफ्लाई की तरह बन जाएगा बिलकुल इस तरह से बहुत सारी बटरफ्लाई बिना लेनी है और यह जो कोने है न यहां पर लगा देनी है बीच में एक मुत्ती लगाते जाना या बटन लगा ले या कुछ भी जो भी हो आपके पास पुरी फ्रॉक में जितनी भी कलिया है सब पेके करके एक बटरफ्लाई लगा ले करें जितनी है इस तरह से एक पट्टी स्टिच कर लेनी है और इसकी जो मीड़ साइड है मीट है जो इसका उससे थोड़ा से साड़ पे एक और बटरफलाई लगा लेने है यहां भे झाल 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 यह हम यह कमर बंद बनाया है यहां पर बांदने के लिए और एक और बटरफलाई बना के उससे शॉल्डर पी लगा देने इस तरह से यह देखे हमारी फ्रॉक रेड़ी होगी है अब हमने बालों के लिए एक बटरफलाई बनानी है एक पट्टी लेनी है इस तरह से और इसके उपर एक बटरफलाई लगा देनी है बना के यह देखे हैं यह कुछ इस तरह से बन जाएगी इससे हमने बालों पर बाहन देनी है मारी फ्रॉक बिलकुल रेड़ी होगी होगी है यह देखे अगर आपको अच्छी लगी है तो इससे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्क्राइब करें